question number one part two you have to find the value of 1026 degree upon cot 64 degree इसमें इसको भी हम वैसी करेंगे जैसे पर sign वाला कर रहा था बस इनमें करेंगे 10 का फामुला और एक में cot का खर ठीक है we know that 10 90 minus theta is cot theta and cot 90 minus theta equal to 10 theta अब वो डिपेंड आप में करता है चेंज किस में कर रहा हूं है उपर या नीचे ठीक है पहले में चेंज कर रहा हूं इसमें उपर आरे में तो अब 10 theta देखा तो 10 26 कैसे लिए सकता हूं 90 किटा में 10 90 minus 64 कि 10 90 में से 64 minus करों तब ही कितना है मेरा 10 26 ठीक है और निचे वाला फिक्स आशी तो 10 26 को लिखने का तरीका क्या है 90 minus 64 10 हो गया यह 90 हो गया यह theta और हमें हमें पता है formula में कि 10 90 minus theta क्या देता है cot theta तो क्या देखा cot और theta काम कौन कर रहा है 64 तो cos 64 निचे cos 64 constant था cancel out करों कितना आजाएगा 1 और अब मैं 10 26 को fix कर रहा हूं और change किसे में कर रहा हूं 64 में तो 10 26 ऐसी अब cot कितना देखा 64 64 90 में से कितना minus करों कि 64 आजाए तो 90 में से कितना minus करों कि 26 90 minus 26 कितना देखा 64 26 उपर ऐसी अब cot 90 minus theta कितना देता है 10 theta cot 90 minus theta cot 10 theta cot 90 90 एदा theta के काम कर रहा है 26 तो क्या देखा 10 theta 10 theta theta के काम कर रहा है 26 उपर 26 नीचे 26 cancel out कितना देखा 1